Hello dear students, welcome to the next lecture of our class. In this lecture we are going to discuss about the topic that is cytoskeleton. आज के इस लेक्चर में हम हमारा अगला टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है Cytoskeleton. मैं आपका ट्यूटर MEGHRAJ CHUDE आपका स्वागत, स्वागत करता हूँ इस नए लेक्चर में जिसमें हम पढ़ने वाले हैं Cytoskeleton के बारे में। अब आपने स्केलेटन ये वर्ड तो सुना ही होगा। स्केलेटन वर्ड का मतलब होता है कि कंकाल। जैसे हमारे बॉडी में हमारा कंकाल होता है जिसे हम आ, साचा कहते हैं, उसी तरीके का कंकाल सेल के साइटोप्लाज्म के पास भी होता है। सेल के साइटोप्लाज्म के पास भी उस तरीके का कंकाल होता है। पर हमारे और उसके कंकाल में डिफरेंस क्या है? स्केलेटन का मतलब होता है कंकाल और साइटो का मतलब होता है साइटोप्लाज्म में रहने वाला कंकाल। तो उसका क्या एडवांटेज है, Cytoskeleton किन किन कंपोनेंट से बनता है, तो इन सब टॉपिक के बारे में हम इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो cytoskeleton is also called as microtrabecular lattice, microtrabecular lattice इसे कहते हैं। So cytoskeleton is also called as microtrabecular lattice. Cytoskeleton को माइक्रोट्रैबिकुलर लैटिस भी कहते हैं। सो Cytoskeleton का मेन फंक्शन होता है कि सेल को शेप देना, सेल को एक स्पेसिफिक शेप उनको देना, ये होता है Cytoskeleton का इंपॉर्टेंट फंक्शन। सो Cytoskeleton ये जो है, this cytoskeleton is peculiar character of eukaryotics. So cytoskeletons are present in eukaryotic cells. So eukaryotic cells में Cytoskeleton हमारा प्रेजेंट होता है। आपको पता है न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियोप्लाज्म किसको बोलते हैं? Inside nucleus. साइटोप्लाज्म किसको बोलते हैं? Outside nucleus. सो साइटोप्लाज्म दो कंपोनेंट से बना होता है, आप हमने ये पढ़ा है जब साइटोप्लाज्म हम पढ़ रहे थे। So cytoplasm is composed of two main component. उनमें क्या रहते हैं? सेल ऑर्गेनल रहते हैं हमारे और साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स, साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स और जिसको हम साइटोसॉल भी कहते हैं। मतलब साइटोप्लाज्म से अगर हमने सेल ऑर्गेनल का रिमूव कर दिया तो हमारे के हमारे पास क्या बचा? साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स, या जिस जिसको हमने साइटोसॉल भी कहा। तो साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स और साइटोसॉल का कंपोनेंट ही होता है Cytoskeleton. जैसे हमारे बॉडी में स्केलेटन रहता है तो उसी तरीके से सेल में भी एक स्केलेटन रहता है, उसको कहते हैं Cytoskeleton. जैसे हमारे बॉडी में Cytoskeleton क्या करता है, एक सेल को स्पेसिफाइड, हमारे बॉडी को स्पेसिफाइड शेप ये प्रोवाइड करती है, उसी तरीके से सेल को भी स्पेसिफिक शेप प्रोवाइड करने का काम करते हैं Cytoskeleton.
पर क्या हमारे बॉडी में जैसे रिजिड स्ट्रक्चर रहता है, जैसे हार्ड स्ट्रक्चर रहता है स्केलेटन का, क्या उसी तरीके से सेल में भी इस तरीके का स्ट्रक्चर रहता है? तो नहीं। सो, सेल का जो Cytoskeleton है वो समवॉट फ्लेक्सिबल रहता है, कुछ फ्लेक्सिबल तरीके का वो स्ट्रक्चर रहता है। So cell cytoplasm is a some flexible in nature, flexible रहता है, इतना ज्यादा रिजिड वो नहीं रहता है। सो, क्या साइटोप्लाज्म एक ही कंपोनेंट से बना होता है? क्या एक पूरा का पूरा कंपोनेंट जिसको हम Cytoskeleton कहते हैं, क्या एक एक ही कंपोनेंट से बना हुआ होता है? तो नहीं। तो cytoskeleton are made up of many compound, more than one compound. So ultimately हमारा Cytoskeleton क्या है, अगर सिंपल से आसान से भाषा में समझने के लिए हम कहें तो Cytoskeleton एक three dimensional network of protein है, एक three dimensional network of protein है। अब प्रोटीन का नेटवर्क है, इसी का मतलब होता है कि वो प्रोटीन किससे बने होंगे? वो प्रोटीन सिंपली पता है आपको कि proteins are made up of amino acid, amino acid से प्रोटीन्स ये बने होंगे। सो, जब आ, सेल के Cytoskeleton का स्ट्रक्चर का स्टडी करना था तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का यूज करके सेल के Cytoskeleton का स्ट्रक्चर का स्टडी किया गया। अब हम देखते हैं कि Cytoskeleton के बेसिक आइडिया के बारे में। सो Cytoskeleton समझो ये हमारा सेल है, suppose this is our cell. इस सेल के पास एक सीलिया भी है जिसे फ्लैजेला भी कहते हैं हम। सो Cytoskeleton में हमारे पास मेनली तीन कंपोनेंट हमारे पास होंगे जिसको हम कहेंगे Microtubule, इंटरमीडिएट फिलामेंट और माइक्रोफिलामेंट। सो इस तरीके के हमारे पास तीन स्ट्रक्चर इसमें होंगे। So intermediate filaments are basically compose the shape of the cell, cell के शेप को कंपोज करेंगे। Microtubule सेल को डिवाइड करने में मदद करेंगे और इंटरमीडिएट फिलामेंट माइक्रोफिलामेंट का और फंक्शन होगा जो हम आगे जाके देखने वाले हैं। सो इस तरीके से पूरे सेल में एक प्रोटीन का जाल बिछा रहता है जिसे हम कहेंगे Cytoskeleton. अभी बेसिक बेसिक सी डायग्राम हम समझने के लिए कि सेल ने शेप कैसा, उसका शेप किस तरीके से रिटेन किया है। तो this is basic idea about the cytoskeleton. अब हम Cytoskeleton को डिटेल में पढ़ते हैं। सो Cytoskeleton की डेफिनेशन सबसे देख, पहले देखते हैं कि Cytoskeleton ये आखिर में है क्या। So cytoskeleton is basically is a complex, is a dynamic network of interlinking protein filaments present in the cytoplasm of all cells including बैक्टीरिया एंड आर्किया। पर बैक्टीरिया में और हमारे यूकैरियोटिक सेल्स में जो साइटोप्लाज्म के कंपोनेंट है वो समवॉट डिफरेंट रहेंगे। मतलब हमारे पास यूकैरियोटिक सेल्स में Microtubule रहेगा, इंटरमीडिएट फिलामेंट रहेगा, माइक्रोफिलामेंट रहेगा। वैसे बैक्टीरिया में उनके नाम अलग-अलग होंगे पर वो दिखने में एक जैसे होंगे। जैसे यूकैरियोटिक सेल का रिजिड स्ट्रक्चर होता है वैसे एग्जैक्ट रिजिड स्ट्रक्चर बैक्टीरिया में ये नहीं होगा। तो cytoskeleton is a complex dynamic network of interlinking protein filament. MCQ में आपको पूछा जा सकता है कि Cytoskeleton ये क्या है, किससे बने होते हैं। So cytoskeleton basically made up of the proteins, so they are the proteins filament. पूरे सेल में एक जाल की तरह बिछा होगा, एक स्केलेटन की तरह बिछा होगा पूरे सेल में, तो उसी को कहेंगे हम स्केलेटन, यानी कि पूरे सेल में वो बिछा होगा। उस कहां से ये बना होगा, किस कंपोनेंट से ये बना होगा, प्रोटीन फिलामेंट से ये बना होगा। ये कैसा है, कॉम्प्लेक्स है, नॉट अ सिंपल, एक डायनामिक नेटवर्क है। डायनामिक का मतलब हम देखते हैं ये कम ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स हो सकता है। इनकी एक दूसरे से इंटरलिंकिंग है, एक दूसरे को लिंक करके ये बने हुए। तो so it extend from the cell nucleus to the cell membrane and it is composed of similar protein in which various organisms. So cell nucleus से लेके सेल के मेम्ब्रेन तक ये पूरी तरीके से बिछे हुए। समझो suppose this is the cell, तो फ्रॉम दिस यहाँ पे न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस से लेके मेम्ब्रेन तक ये पूरी तरीके से ऐसे बिछे हुए रहेंगे। पूरी सेल को शेप, एक रिजिडिटी प्रोवाइड करने का काम Cytoskeleton ये करते हैं। So in eukaryotics it is composed of three main components. अब यूकैरियोटिक में Cytoskeleton के तीन मेन कंपोनेंट्स है। Cytoskeleton एक, एक स्पेसिफिक एंटिटी नहीं है। Cytoskeleton को हमको डिवाइड करना है तीन भागों में, उसके तीन कंपोनेंट्स हमको देखना है। मतलब Microtubule, इंटरमीडिएट फिलामेंट्स और माइक्रोफिलामेंट्स, ये तीन बन के हमारा पूरा एक dynamic network of interlinking protein ये बनाते हैं। मतलब इसमें कोई भी एक कंपोनेंट नहीं है, ये तीन कंपोनेंट का इंटरलिंकिंग है हमारा cytoskeleton, and they are all capable of rapid growth और disassembly dependent on the cells requirement. मतलब वो उनका ग्रोथ, उनकी साइज ये मैनेज कर सकते हैं। So three type of cytoskeletons are there, components of cytoskeleton are there, microfilament, intermediate filaments and microtubule. So basically cytoskeleton का फंक्शन क्या होगा? सेल को मैकेनिकल सपोर्ट देना, सेल का शेप मेंटेन करना, सेल की प्रोटोप्लाज्मिक मूवमेंट को मेंटेन करना।
स्पिंडल एपरेटस का फॉर्मेशन, सेल डिवीजन के वक्त हमने देखा था कि स्पिंडल एपरेटस किस तरीके से बनते हैं। सीलिया और फ्लैजेला का फॉर्मेशन जो सेल की मूवमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है। Determine the plane of the cell, मतलब सेल किस तरीके से उस, उसका स्ट्रक्चर एक्वायर करेगी, ये फंक्शन होता है Cytoskeleton का। सो सिंपल सा फंडा है हमारा Cytoskeleton. ये क्या है, प्रोटीन से बने हैं। इनके तीन कंपोनेंट हमारे पास है, microfilament, intermediate filament and microtubule. So आज के लेक्चर में हम Microtubule का डिटेल में एनालिसिस करते हैं कि Microtubule किस तरीके से होता है। सो, आप अब ये समझ लीजिए कि Cytoskeleton के एक कंपोनेंट, कंपोनेंट को हम पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Microtubule. सो Microtubule को लेके हम अभी आगे चलते हैं। So this is the cell membrane. ये क्या है, हमारी सेल मेम्ब्रेन है। और इन सेल मेम्ब्रेन में आप, आप डायग्राम में देखो, डायग्राम में कंसंट्रेशन करो। ये क्या है हमारा, ये हमारे सेल ऑर्गेनेल है, समझो ये माइटोकॉन्ड्रिया है हमारा, ठीक है। तो ये और कोई ऑर्गेनिज, सेल ऑर्गेनेल है। तो देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा डायग्राम में प्रॉपरली देखिए कि ये ग्रीन कलर का सेल के मेम्ब्रेन को अटैच है। ये बीच में सेल के मेम्ब्रेन के दोनों मेम्ब्रेन के बीच में इंटरमीडिएट, बीच में रहने वाले जिसका नाम है इंटरमीडिएट फिलामेंट और Microtubule. Microtubule, अब इसको ट्यूब्यूल क्यों कहा है, क्योंकि ये ट्यूब की तरह दिखते हैं, तो ये हमारे Microtubule. सो आज के लेक्चर में हम हमारे सेल साइटोप्लाज्म के फर्स्ट कंपोनेंट को पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Microtubule. सो Microtubule को कॉन्सेंट्रेट करते हैं और आगे चलते हैं। सो, उससे पहले हम देखते हैं कि Cytoskeleton का फंक्शन क्या है। So cytoskeleton is a structure that help cell to maintain their shape, their internal organization and also provide mechanical support that enables cells to carry out essential functions like division and movement. So there is a no single cytoskeletal component, rather that several different components work together to form a cytoskeleton. याद में रखिए, cytoskeleton is not a, uh, rigid structure like our body skeleton is a flexible structure. Okay, so अब हम देखते हैं Microtubule के बारे में। सो Microtubule को ट्यूब्यूल क्यों कहा है? क्योंकि ये ट्यूब की तरह दिखता है, इसीलिए इसको कहा है हमने microtubule. So microtubule is the largest of the cytoskeletal element. जो Cytoskeleton के हमने कंपोनेंट देखे उनमें से सबसे ज्यादा अमाउंट में कौन से कंपोनेंट हमारे पास है? हमारे Microtubule. सो Microtubule को बेसिकली हमने दो टाइप में डिवाइड किया है। फर्स्ट इज साइटोप्लाज्मिक Microtubule और दूसरा है हमारे पास axonemal microtubule. So cytoplasmic microtubules are loosely organized, they require to maintain axon, nerve cell extensions.
My, migrating animal cells require cytoplasmic microtubules maintain polarized shape. So in plants, plants में growth of the cell wall, cell wall के ग्रोथ के लिए साइटोप्लाज्मिक Microtubule इंपॉर्टेंट है। माइटोसिस और मियोसिस के दौरान साइटोप्लाज्म का डिवीजन के दौरान साइटोप्लाज्मिक Microtubule, एक वर्ड ही बताता है हमको कि साइटोप्लाज्मिक Microtubule मतलब साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट रहने वाले Microtubule. अब साइटोप्लाज्म जब डिवाइड होगा एक्सॉन और इंट्रॉन्स में, एक्सॉन और नर्व सेल्स में जो वेसाइकल्स का मूवमेंट होगा, वेसाइकल्स मूवमेंट के लिए ये साइटोप्लाज्मिक Microtubule रिक्वायर होते हैं। अब वेसाइकल्स मूवमेंट के लिए सर आप बोलोगे कि वेसाइकल्स मूवमेंट क्या होती है, सो हम देखते हैं वेसाइकल मूवमेंट्स। सो समझो सेल को कोई फूड इनगल्फ करना है या सेल को कोई आउटर ऐसा सिग्नलिंग मॉलिक्यूल या प्रोटीन जो रिक्वायर है इनगल्फ करना है। समझो ये सेल की मेम्ब्रेन है, सेल की मेम्ब्रेन के पास एक कोई फूड मॉलिक्यूल आया और सेल की मेम्ब्रेन क्या हो गई, अंदर की तरफ ऐसे ट्विस्ट हो गई। हमने देखा था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन आर फ्लेक्सिबल, ये वेसाइकल्स बना सकती है। तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया, एक छोटा वेसाइकल्स बनाया और इसी वेसाइकल्स में जो हमारे फूड पार्टिकल है वो फूड पार्टिकल अंदर की तरफ उन्होंने ले ली। तो अब ये लेने के बाद आगे की स्टेप में क्या होगा, दिस वेसाइकल्स टोटली फॉर्म और ये वेसाइकल्स अंदर की तरफ इस तरीके से आ जाएगा। अब उसको टारगेट लोकेशन की तरफ भेजना है। समझो इस, इस वेसाइकल्स को हमको किसी सेल ऑर्गेनेल के पास भेजना है। तो अब कैसे भेजेगा, वेसाइकल्स तो उड़ के तो नहीं जाएगा सेल के अंदर, तो सेल को वेसाइकल्स को चलने के लिए कोई रास्ता चाहिए होगा, ठीक है। वेसाइकल्स की मूवमेंट के लिए कोई ऐसा रास्ता चाहिए होगा जिस रास्ते से चल के वेसाइकल्स क्या करते हैं, मूवमेंट करते हैं। तो हमारे पास एक मॉलिक्यूल है जिसका नाम है काइनेसिन और डायनिन। सो डायनिन और काइनेसिन क्या करते हैं, इस वेसाइकल्स को इस तरीके से पकड़ लेते हैं। समझो डायनिन और kinesin. So this is the kinesin. समझो काइनेसिन ने इनको पकड़ लिया, इन वेसाइकल्स को काइनेसिन ने पकड़ लिया और अब ये काइनेसिन क्या करेंगे, Microtubule के रास्ते पे चलेंगे। मतलब काइनेसिन के चलने के लिए रास्ता किसने बनाया, काइनेसिन के चलने के लिए रास्ता बनाया Microtubule ने। Microtubule एक जब एक जगह पर ही था और दिस इज द Microtubule. और इस तरीके से काइनेसिन ने क्या किया, आगे आगे चल के काइनेसिन इस तरीके से आगे आगे चलेगा। जिस तरीके से हम एक पैर पीछे डालते हैं, अगला पैर आगे डालते हैं और हम चलते जाते हैं, तो इस तरीके से काइनेसिन क्या करेगा, Microtubule के रास्ते पर चलेगा और इस वेसाइकल का मूवमेंट वो कराएगा और उसके टारगेट लोकेशन के ऊपर वेसाइकल्स को पहुंचाएगा और वहां पे जाके वेसाइकल फ्यूज होगा और आगे जाके जो भी रिक्वायरमेंट एक्टिविटी है वो वहां पे हो जाएगी। ठीक है, याद क्लियर है। सो हमने देखा कि फंक्शन क्या होते हैं साइटोप्लाज्मिक Microtubule के। अब हम देखते हैं axonemal microtubule. Axonemal microtubules are highly organised stable microtubule. So axonemal microtubule जो है वो एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होते हैं, हाईली ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर होते हैं, और this axonemal microtubules are found in specific subcellular structure associated with the cellular movement including cilia, flagella and basal bodies. So the, an axonema is the microtubule based cytoskeletal structure that form a core of cilium or flagellum. So cilia and flagella are found in many cells, organisms and microorganisms to provide the motility. So the central shaft or axonema of the cilium or flagellum consists of highly ordered bundle of the axonemal microtubules and the associated proteins. So simple सा कॉन्सेप्ट है, दो तरीके के Microtubule हमने देखे, साइटोप्लाज्मिक Microtubule जो कि वेसाइकल मूवमेंट, सेल के डिवीजन के लिए और एक्सॉन और नर्व एक्सटेंशन की मेंटेनेंस के लिए, और ये लूजली ऑर्गेनाइज होते हैं, ज़्यादा फ्लेक्सिबल ये होते हैं। प्लांट्स में सेल वॉल की ग्रोथ के लिए साइटोप्लाज्मिक माइक्रोट्यूबुल्स का फंक्शन ये होता है। Axonemal microtubules, they are highly organized, they are stable microtubule found in specific subcellular structure associated with the cellular movement. मतलब जहां पे भी सेल का मूवमेंट जरूरी होता है, एक्सो, एक्सोने के, अ, जरूरत में मूवमेंट के लिए ये पाए जाते हैं। सो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, पर एक्सोनिमल Microtubule और साइटोप्लाज्मिक Microtubule का स्ट्रक्चर एक जैसा ही होता है, लगभग जो स्ट्रक्चर है एक जैसा ही होता है। अब हम देखते हैं कि Microtubule के अल्ट्रा स्ट्रक्चर के बारे में। सो Microtubule का स्ट्रक्चर जो है वो दो हेटेरोडाइमर प्रोटीन से बना होता है। अब ये दो हेटेरोडाइमर प्रोटीन्स कौन से हैं? तो दो हेटेरोडाइमर्स प्रोटीन है हमारे पास, अल्फा ट्यूबुलिन और बीटा ट्यूबुलिन। इसको हम इस तरीके से लिखते हैं। So this is the alpha tubulin और beta tubulin. So they are the tubulin, so they are the tubulin proteins. अब Microtubule हमने कहा कि एक प्रोटीन से बना है, एक प्रोटीन Component से बना है जिसका यूनिट है ट्यूबुलिन। एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि Microtubule का यूनिट क्या है, ये किस से बना होता है, तो हमने कहा है कि ये बना होता है tubulin. So both this proteins that is alpha tubulin and beta tubulin and have efficiency with each other and they are bounded with the non covalent bonding. इनमें क्या होती है, नॉन कोवैलेंट बॉन्डिंग इनमें होती है।
So they are the heterodimer. अब हेटेरोडाइमर क्यों कहा है हमने? हेटेरो का मतलब होता है अलग-अलग और डायमर का मतलब होता है दो। अल्फा अलग है और बीटा अलग है। एक अल्फा का हमने यूनिट लिया और एक बीटा का हमने यूनिट लिया और जिससे बना हमने हेटेरोडाइमर, जिसको हमने कहा है tubulin. So tubulin are the heterodimer of the alpha protein and beta protein. One alpha protein and one beta protein from the tubulin. So alpha and beta proteins are generally, both are generally having the somewhat identical structure. अब दोनों का स्ट्रक्चर लगभग एक जैसा है, both having the somewhat identical structure. They are, they are having identical 3D structure. They are 4 to 5 nanometer in diameter and having the molecular weight of 55 kilodalton and having generally 40 amino acid sequence same. दोनों में 40 अमीनो एसिड का सीक्वेंस जो है वो लगभग सेम होता है। अब ये प्रोटीन है, मतलब ये अमीनो एसिड से बने हैं, इसी का मतलब इनमें कोई 3D मतलब जो कि पेप्टाइड रहा होगा उसकी 3D मोल्डिंग यहाँ पे हो, हुई होगी। इस तरीके से आपने पढ़ा होगा एस वाई में प्रोटीन्स मोल्डिंग किस तरीके से होते हैं, प्रोटीन किस तरीके से मोल्ड होते हैं। तो यहाँ पे भी इसके पास सी टर्मिनस होगा और एन टर्मिनस होगा, जैसे प्रोटीन्स को अमीनो एसिड की चेन्स को रहता है। तो एन टर्मिनस के पास एक होती है GTP binding domain. So GTP binding domain are present at the N terminus and this is the polar structure. So this type of structure is present in the microtubule. So microtubule basically बने होते हैं अल्फा ट्यूबुलिन और बीटा ट्यूबुलिन से। अल्फा ट्यूबुलिन और beta tubulin are heterodimers, they are the tubulins having bounded with the non covalent bonding. याद में रखना है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। और this tubulin having the GTP binding domain at the N terminus, simple सा कॉन्सेप्ट है। अब जीटीपी बाइंडिंग डोमेन का क्या फायदा है, जीटीपी क्यों यहाँ पे बाइंड होता है, वो हम आगे आगे पढ़ेंगे। सो, होता यह है अल्फा ट्यूबुलिन और बीटा ट्यूबुलिन दोनों मिलके इस तरीके का एक रिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं और इन रिंग स्ट्रक्चर के एक दूसरे के ऊपर लगने के बाद हमारे पास इस तरीके का प्रोटीन बनता है। मतलब ये यहाँ पे लगा और उसके बाद दूसरा यहाँ पे लगा, इसके बाद तीसरा रिंग यहाँ पे लगा और ऐसे रिंग एक साथ अटैच होके एक हॉलो ट्यूब्यूल लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाते हैं और this microtubule present in the cytoplasm. तो बेसिकली Structure consist of tubulin heterodimers are the protein building block of the microtubules. मतलब Microtubule का यूनिट कौन सा है हमारे पास? ट्यूबुलिन, जो कि क्या है, हेटेरोडाइमर्स है। हेटेरोडाइमर्स मतलब दो अलग अलग है, अल्फा और बीटा, जिसका नाम दिया है अल्फा और beta tubulin. So microtubules are straight. अब स्ट्रक्चर कैसा है वो हम देखने वाले हैं। They are the straight, they are hollow cylinders with an outer diameter of 25 nanometer and inner diameter of 15 nanometer. So they are vary in length according to cell type. So microtubules wall consist of longitudinal array of the linear polymers called protofilament. So the 13 protofilaments arranged side by side around the hollow center of the lumen. अब इसका मतलब क्या होता है कि जो Microtubule है वो बना होता है प्रोटोफिलामेंट से, ठीक है। Microtubule consist of longitudinal array of the linear polymers called protofilament. अब प्रोटोफिलामेंट कैसे होते हैं देखते हैं। सो प्रोटोफिलामेंट निकालते हैं हम। तो suppose this is protofilament, heterodimer से बना है बीटा, तो this is beta tubulin, then alpha tubulin. So suppose this is our protofilament. अब प्रोटोफिलामेंट मतलब क्या होता है? प्रोटोफिलामेंट मतलब ऐसा फिलामेंट कि जहां से हमारे पास हमारा Microtubule बनना शुरू होता है। सो, इस तरीके से प्रोटोफिलामेंट, अब हम अलग कलर का इस्तेमाल नहीं करते, सेम ही कलर में दिखाते हैं हम। तो इस तरीके से प्रोटोफिलामेंट एक दूसरे के साथ अटैच होते हैं और एक हॉलो सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो द 13 प्रोटोफिलामेंट, 13 प्रोटोफिलामेंट लगभग एक साथ जुड़ के, तो 13 protofilaments arrange side by side around the hollow cylinder of the lumen. So इस तरीके से एक स्ट्रक्चर ये बनाएंगे।
तो अब डायग्राम तो इतनी अच्छी नहीं आएगी, आगे की स्लाइड में हम डायग्राम देखेंगे। तो इस तरीके से एक हॉलो ट्यूब्यूल लाइक स्ट्रक्चर ये बनाएँगे। तो ये दिख रहा होगा आपको। So basic unit of protofilament is a heterodimer of protein tubulin. मतलब प्रोटोफिलामेंट अल्टीमेटली किससे बनता है? Tubulin Protein से, और ट्यूबुलिन बनता है अल्फा ट्यूबुलिन और एक मॉलिक्यूल बीटा ट्यूबुलिन का। So they bind non covalently to each other to produce alpha and beta heterodimer that does not dissociate under normal condition. मतलब कोई किसी भी नॉर्मल कंडीशन में उसका डिसोसिएशन नहीं होता है। अब यहाँ पे क्लियर होगा आपको डायग्राम में। सो यहाँ पे हमने देख, देखा लिया है। सो ट्यूबुलिन डायमर यहाँ पे है, अल्फा ट्यूबुलिन और बीटा ट्यूबुलिन, जो कि अल्फा ट्यूबुलिन डिनोट्स है रेड कलर से, बीटा ट्यूबुलिन डिनोट्स है येलो कलर से। सो इस तरीके से Microtubule का फॉर्मेशन होता है और एक ट्यूब्यूल लाइक स्ट्रक्चर बनता है। जैसे हम आ, मान लो कि जो हमारी मोतियों की माला रहती है, एक दूसरे के ऊपर एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से अगर हमने उसको अरेंजमेंट किया इस तरीके से, तो इस तरीके से हमारे पास Tubulin Protein बनेगा। इस तरीके से ट्यूबुलिन का फंक्शन होता है, स्ट्रक्चर ये होता है। So basically microtubules can form singlets, doublets और ट्रिपलेट्स। मतलब तीन लेयर वाले, सिंगल लेयर वाले और डबल लेयर वाले भी होते हैं microtubules. So microtubule basically singlets, singlets microtubules are cytoplasmic. So अब हम देखते हैं कि सिंगलेट्स, तो singlets microtubules are like this. तो सिंगलेट Microtubule इस तरीके से होगा और इसके पीछे और इस तरीके से सिंगलेट ट्यूब्यूल प्रोटीन की, सिंगलेट Tubulin प्रोटीन्स की इस तरीके से और लेयर बिछाई जाएगी और पीछे इस तरीके से ट्यूब्यूल का फॉर्मेशन होगा। जो अब, अब हमने नॉर्मल वाला ट्यूबुलिन देखा था, Microtubule देखा था, तो इस तरीके से इस तरीके का सिंगलेट ट्यूबुल Microtubule फॉर्मेशन होगा। यहाँ पे लगभग थर्टीन प्रोटोफिलामेंट रहते हैं और this singlet microtubule types are found in cytoplasmic microtubules. So अब नेक्स्ट टाइप देखते हैं डबलेट्स का। सो डबलेट्स इस तरीके से होते हैं। तो डबलेट्स आर लाइक दिस।
So these are the doublets. एक समझो ये ए वाला हमारे पास ट्यूबुल है और ये हमारे पास बी वाला ट्यूब्यूल है, मतलब दो लेयर से इस तरीके से डबलेट्स बनेगी, इसके पीछे और एक लेयर अटैच होगी और इसके पीछे और एक लेयर अटैच होगी, इस तरीके से बना हमारा microtubule. So doublets are generally found in cilia and flagella. Simple सा टॉपिक है, बोर होने की कोई जरूरत नहीं है, आसान भाषा में पढ़ रहे हैं हम। उसके बाद होता है ट्रिपलेट्स। जैसे हमने पास डबलेट्स बनाए हैं, ट्रिपलेट्स मतलब तीन लेयर वाले, तीन लेयर ऑफ ट्यूब्यूल होते हैं वहां पे, और ये पीछे के साइड में अटैच होते जाएंगे और ट्यूब बनाएंगे, तीन ट्यूब यहाँ पे बनाएंगे। समझो ये हमारे पास ए ट्यूब हुआ, ये बी, बी ट्यूब हुआ और ये सी ट्यूब हुआ। इस तरीके से ट्रिपलेट्स बनाएंगे। So triplets are generally present in basal bodies of centrioles. So basically these doublets and triplets are present in axonemal complex और axonemal Microtubule जिसको बोलते हैं। और सिंपल सा ये हमारा सिंगलेट जो है वो साइटोप्लाज्मिक, तो this are the cytoplasmic microtubule. So अब हम देखते हैं कि उसका काइनेटिक्स किस तरीके से होता है। सो Microtubule का काइनेटिक्स हम देखते हैं कि Microtubule किस तरीके से उनका फॉर्मेशन ये होता है। सो Microtubule का फॉर्मेशन का काइनेटिक्स हम देखते हैं, मतलब Microtubule किस तरीके से आगे आगे ग्रो होता है। सो, शुरुआत में होता है हमारे पास इंडिविजुअल डायमर्स, इंडिविजुअल डायमर शुरुआत में हमारे पास बने, यानी कि हमारे पास अल्फा और बीटा Tubulin Protein बने और इन अल्फा और बीटा Tubulin Proteins का ओलिग-, ऑलिगोमर्स यहाँ पे फॉर्म हुआ, मतलब एक से भले दो, ऐसे दो तीन चार डायमर्स एक दूसरे के साथ अटैच हुए और उन्होंने बनाया oligomers. So basically this oligomers, this oligomers act as a nuclei for new microtubule growth. नए Microtubule ग्रोथ के लिए एक बेस इन्होंने बनाया ऑलिगोमर्स ने और एक न्यूक्लियाई करके एक्ट हुए, और this step is called as nucleation.
न्यूक्लिएशन होने के बाद बहुत सारे ओलिगोमर्स एक जगह पे इकट्ठे हुए और उन्होंने बनाया प्रोटोफिलामेंट। और जैसे ही हमारे पास प्रोटोफिलामेंट बना, यहाँ पे स्टार्ट हुई हमारी इलोंगेशन फेज और बहुत सारे माइक्रोट्यूब्यूल्स, Tubulin Proteins यहाँ पे आके अटैच हुए और इस तरीके का Microtubule का स्ट्रक्चर इन्होंने ड्रॉ किया। अब यहाँ पे Microtubule को हमारे पास दो एंड दिखाई देंगे, प्लस एंड और माइनस एंड, माइनस एंड और प्लस एंड। अब प्लस एंड और माइनस एंड इसको क्यों बोला है? क्योंकि प्लस एंड में जो एफिनिटी है Tubulin Protein की वो ज्यादा रहती है और वहां पे एसोसिएशन का एसोसिएशन वहां पे ज्यादा होता है, ट्यूबुलिन का एसोसिएशन यानी अटैचमेंट ज्यादा होती है और डिसोसिएशन यहाँ पे कम होता है। इसीलिए हमने इस एंड को कहा प्लस एंड और इस एंड को हमने कहा माइनस एंड। यहाँ पे क्या होगा फिर, एसोसिएशन का स्पीड यहाँ पे कम होगा और डिसोसिएशन यहाँ पे ज्यादा होगा। और इस तरीके से एक, अ, फेज वहां पे आएगी कि जिस फेज के बाद असेंबली बैलेंस्ड होगी, मतलब एसोसिएशन और डिसोसिएशन एक ही स्पीड में होगा और उस फेज को कहते हैं प्लेट्यू फेज। प्लेट्यू फेज मतलब एक स्टेबल फेज यहाँ पे होगी, एक स्टेबल फेज यहाँ पे होगी। तो ये सब इन्होंने कैसे स्टडी किया, ये सब साइंटिस्ट लोगों ने कैसे स्टडी किया? तो ये सब साइंटिस्ट लोगों ने इन विट्रो फेज में स्टडी किया। मतलब क्या किया होगा उन्होंने, ट्यूबुलिन डायमर्स एक्सट्रैक्ट किए होंगे, इन ट्यूबुलिन डायमर्स को जीटीपी दिया, जीटीपी देने के बाद एमजी डाई पॉजिटिव उन्होंने प्रोवाइड किया और 0 से 37 डिग्री सेल्सियस पर उन्होंने उनकी पॉलीमराइजेशन की एक्टिविटी जो है वो ट्रैक की होगी। तो इस तरीके का रिजल्ट उन्होंने यहाँ पे मिला। और this polymerization is measured by the spectrophotometer. Simple सा कॉन्सेप्ट है, टेंशन लेने की बात नहीं है, सिर्फ याद इतना रखना है कि प्लस एंड में एसोसिएशन ज्यादा होता है, इसीलिए इस एंड को हमने कहा है प्लस एंड। और एक असेंबली के बाद एक ऐसी कंडीशन आती है कि जहां पे स्टेबल रहती है, जहां पे डिसोसिएशन और एसोसिएशन मतलब ट्यूब्यूल का डिसोसिएशन और ट्यूब्यूल का एसोसिएशन एक ही जगह पे रहता है, मतलब microtubule with sub units coming on and off. तो this type of kinetics is present in the microtubule. So basically शुरुआत में हुआ होगा कि शुरुआत में प्रोटोफिलामेंट यहाँ पे बना, प्रोटोफिलामेंट के बाद में प्रोटोफिलामेंट की एक शीट बनी और शीट को जैसे ही बाकी के ट्यूबुलिन अटैच हुए वो शीट जो है वो ऐसी ट्विस्ट होती गई और ट्विस्ट होने के बाद ऐसे ट्यूब्यूल का स्ट्रक्चर उन्होंने बनाया। अल्टीमेटली किससे बना है? अल्फा ट्यूबुलिन और बीटा ट्यूबुलिन से ये बना है। सो अल्फा ट्यूबुलिन और बीटा ट्यूबुलिन के हेटेरोडाइमर से Microtubule बना है, जिसका डायमीटर है 25 नैनोमीटर। प्लस एंड से एसोसिएशन ज्यादा होता है, दोनों भी एंड से एसोसिएशन और डिसोसिएशन होता है, पर प्लस एंड से एसोसिएशन ज्यादा होता है, इसीलिए उस एंड को हमने कहा है प्लस एंड।
तो इस तरीके से Microtubule के काइनेटिक्स के बारे में हमने देखा, Microtubule क्या होते हैं, वो किस कंपोनेंट से बने होते हैं, ये हम, हमने आज के लेक्चर में देखा। अब आगे के लेक्चर में हम Microtubule के आ, जो Trademilling होती है, Microtubule में Trademilling किस तरीके से होती है और वहाँ पे वेसाइकल्स कैसे बाइंड होता है, काइनेटिन और डाइनिन वहाँ पे किस तरीके से काम करते हैं, ये जो इंटरेस्टिंग मैकेनिज्म है वो सब इंटरेस्टिंग मैकेनिज्म आगे के लेक्चर में हम पढ़ेंगे। सो, यहाँ पे हमने आज के लेक्चर में जो है वो स्लाइड का कलर थोड़ा डिम कर दिया, जिसकी वजह से आपके आंखों के ऊपर ज्यादा इंपैक्ट ना आए। हमने कहीं पढ़ा था कि व्हाइट कलर से ज्यादा आंखों में स्ट्रेस आता है, तो इसीलिए हमने कलर का थोड़ा डिम कर दिया, ग्रे कर दिया, ठीक है। तो जैसे ही आपका लेक्चर खत्म होगा तो आपने नोट्स फिर से पढ़ना है, जिसकी वजह से आपको याद अच्छे से रहेगा। तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मिलते हैं हमारे अगले लेक्चर में, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं Microtubule के बारे में और डिटेल में। So thank you.